दोस्तों, बिहार सरकार द्वारा एक नई योजना चलाई जा रही है। इस योजना में सिर्फ और सिर्फ वैसे लोगों को लाभ मिलेगा जो एक दुकानदार है। जैसे दुकान अगर आप छोटे लेवल पे भी किए हुए हैं या आप बड़े लेवल पे उद्योग भी किए हुए हैं तो आप इसका बेनिफिट उठा, उठा सकते हैं। इस योजना के तहत मैक्सिमम आपको 5 लाख रुपए दिए जाएंगे, मिनिमम 1 लाख रुपए तक आप इसमें लाभ ले सकते हैं। काफ़ी न्यूनतम दरों पे ये लाभ आपको दिए जाएंगे, यानी ब्याज दर काफ़ी न्यूनतम रखा गया है। और एक चीज़ क्लियर कर दे, इसके लिए आपको बैंक की चक्कर लगाने की कोई ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा। video को आप अंत तक जरूर देखिए, सारी प्रोसेस हम डिटेल में समझाएंगे। समझ लीजिए इसमें किन किन प्रकार की दुकानदार है जिनको इसका बेनिफिट मिल सकता है। जैसे अगर मान लीजिए आप ब्यूटी पार्लर की दुकान किए हुए हैं, जनरल स्टोर का दुकान किए हुए, स्टेशनरी का दुकान किए हुए, चूड़ी लहठी का दुकान किए हुए, फॉर्चून का दुकान किए हुए, कंप्यूटर का दुकान किए हुए, ऐसे बहुत सारे लिस्ट है। सभी डिटेल में हम आपको स्क्रीन पे चल के आपको बताते हैं और क्या क्या दस्तावेज आपको लगेगा और कैसे ये लोन आपको चुकाना पड़ेगा, कितने किस्तों में आप चुका सकते हैं, क्या ब्याज दर होगा, कब तक आवेदन कर सकते हैं, ये पूरी प्रोसेस आपको डिटेल में हम समझाएंगे। video को अभी तक लाइक नहीं किया तो एक लाइक करिए, साथ ही चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए ताकि जो भी लेटेस्ट अपडेट होगा आपको सबसे पहले हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्रोवाइड किया जाएगा। इसके लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल या लैपटॉप को ओपन करेंगे, सर्च करेंगे online update S T M dot com, इस Website पे आ जाएंगे। नीचे स्क्रॉल करेंगे, सरकारी योजना वाले सेक्शन में देखेंगे बिहार सरकार दुकानदारों को दे रही है 5 लाख तक का लोन। आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक आर्टिकल खुलेगा जिसमें सारी प्रोसेस को बताया गया है कि ये जो पैसा दी जा रही दुकानदारों का ये क्या है, किस अनुसार मिलेगा, ये सभी डिटेल को आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे आएंगे तो देखिए व्यवसाय भी दो प्रकार का होगा, एक लघु ऋण। लघु ऋण का मतलब जो लोग छोटे लेवल पे अपना दुकान का शुरुआत किए हैं, जैसा अगर मान लीजिए आप ब्यूटी पार्लर का दुकान किए हैं, जनरल स्टोर का दुकान किए हैं, स्टेशनरी का दुकान किए हैं, चूड़ी लहठी का दुकान किए हैं, फॉर्चून का दुकान किए हैं, किराना का दुकान किए हैं, तो यहाँ पे लघु का हमने लिस्ट तैयार किया है। तो इसमें जो लघु लोग हैं, जो लघु उद्योग किए हुए हैं, तो वो लोग भी इसका लाभ ले सकते हैं। अगर जिनका जो दुकान है वृहत है, यानी बड़े लेवल पे है, जैसे वो मोबाइल का दुकान किए हुए हैं, चूड़ी लहठी का कारखाना खोले हुए हैं, तो उस प्रकार के भी लोग लोन ले सकते हैं, जिसमें आपको 2 लाख से 5 लाख के बीच में आपको लोन मिलेगा, जिसके लिए यहाँ पे आप लिस्ट देख सकते हैं। आइए ऑफिशियल नोटिफिकेशन हम आपको दिखाते हैं, फिर सारी डिटेल को बताएंगे। नोटिफिकेशन आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे तो ये जो योजना चलाई जा रही है, राज्य संपोषित मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक रोजगार ऋण योजना अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2020-21 एवं 21-22 के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया जा रहा है। जहां पे आप देखेंगे तो उद्योग अगर इस प्रकार के करते हैं, ये स्पेशल उन्हीं लोगों के लिए जो बिजनेस कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि आप बिजनेस शुरुआत करेंगे तो फिर इसका लाभ आप नहीं ले सकते हैं। तो यहाँ पर आकर आप देख सकते हैं कि लघु ऋण के तहत किस प्रकार के बिजनेस है, इस प्रकार के है तो आप इसका लाभ ले सकते हैं। वही वृहत ऋण के लिए अगर इस प्रकार की अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो 2 लाख से 5 लाख के बीच मिलेगा, लेकिन इस लघु वाले में करेंगे तो आपको कम पैसा मिलेगा। जैसे वृहत वाले को 2 से 5 है तो यहाँ पे आपको 1 से 2 लाख रुपये लघु वाले को दिया जाएगा। अब देखिए इसके लिए क्या पात्रता होनी चाहिए, जो भी यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन के जरिए बता दिया गया। आवेदन किस प्रकार करेंगे वो भी हम आपको डिटेल में समझाएंगे। इसके लिए आपका उम्र कम से कम 18 से 50 वर्ष के बीच होना चाहिए। आवेदक उसी जिला के निवासी होना चाहिए जहाँ योजना का लाभ लिया जाना है। आवेदक सरकारी नौकरी या अर्ध सरकारी में नहीं होना चाहिए, यानी किसी भी अगर प्राइवेट कंपनी में भी है फिर भी आप इसका लाभ नहीं ले सकते हैं। आवेदक का जो पारिवारिक आय है जो 4 लाख से कम होना चाहिए और आवेदक अल्पसंख्यक यानी मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन अथवा जो पारसी समुदाय से है वही लोग इसका लाभ ले सकते हैं। ध्यान रखिएगा, अगर आप मुस्लिम समुदाय से आते हैं तो आपको अपना जाति प्रमाण पत्र यानी संबंधित जो आपका कास्ट है वो प्रमाण पत्र आपको नहीं देना होगा। लेकिन सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन और पारसी से आते हैं तो आपको इसका एक प्रूफ देना होगा, जो कि यहाँ पे स्पष्ट मेंशन किया गया है। ऋण की अधिकतम राशि 5 लाख रुपए तय की गई है। वही अगर आप 1 लाख तक अगर आप ऋण लेते हैं तो कोई गारंटेड आपको नहीं बनवाना होगा, स्वयं आप अपने खुद का गारंटेड बनकर इसका लाभ ले सकते हैं। लेकिन उससे अधिक, जैसे अगर मान लीजिए 2 लाख 5 लाख के बीच में अगर आप लोन लेते हैं तो 1 लाख 1 रुपया से 5 लाख तक का अगर आप लोन लेते हैं तो उसमें आपको जो गारंटेड बनवाना होगा, जो आयकर दाता हो सकते हैं, आंगनबाड़ी कर्मी हो सकते हैं, सरकारी टीचर हो सकते हैं, इस प्रकार के लोगों को एक गारंटेड आपको बनवाना होगा। यदि आप कोई उपकरण लेते हैं तो उसका अगर मशीन लेते हैं तो उसका दर 1 लाख से अधिक होता है तो उस स्थिति में जो भुगतान आपने किया है उसका जो आरटीजीएस के माध्यम से आपको भुगतान किया जाएगा, ये यहाँ पे मेंशन है। 4 पहिया वाहन ऋण के लिए आवेदक को हल्के मोटर ड्राइविंग का लाइसेंस होना चाहिए, जैसे एलएमवी होना चाहिए अगर आप इस वाहन पे भी लोन अगर उठाना चाहते हैं तो। ये सारी डिटेल इसमें बता दी गई है, आप आकर देख सकते हैं। और क्लियर लिखा हुआ है कि जो पैसा अगर आप लेंगे तो वापसी करने के लिए आपको 20 माह का एक किस्त बनेगा। जैसे अगर मान लीजिए आप 5 लाख का लोन लेते हैं तो 5 लाख डिवाइड आप कर दीजिएगा 20 से, जो भी होगा उतने का मंथली आपको 20 महीने में ही आपको जमा करना होगा। नोट में देखेंगे तो आप इसका ऑफिशियल Website पे जाकर B S M F C dot G O V dot in पर जाकर ये सारी डिटेल को पढ़ सकते हैं, या नहीं तो video डिस्क्रिप्शन में हमने आपको लिंक प्रोवाइड किया है, उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो इस Website पे आ जाएंगे जहाँ पे हमने सारी डिटेल को समझाया है। और यहाँ से फॉर्म डाउनलोड करने के लिए फॉर्म डाउनलोड का ऑप्शन मिलता है। ऑफिशियल Website पे भी आप यहाँ से जा सकते हैं और यहाँ भी आप सारी जानकारी को देख सकते हैं। फॉर्म जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे तो नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे ये फॉर्म मिल जाएगा। इस फॉर्म में स्पष्ट लिखा हुआ है कि ये फॉर्म अल्पसंख्यक वर्ग के लोगों के लिए है, जो कि बिहार सरकार द्वारा ये चलाया गया है, जो कि 20, 21 और 21 22 के लिए। क्लियर एक चीज़ और कर दे कि ये जो फॉर्म आपको जमा ऑफलाइन ही करना है। जमा करने के लिए आप जिस भी जिला से आते हैं तो अपने अल्पसंख्यक कार्यालय जाकर इस फॉर्म को जमा करना होगा। जैसे ये नोटिफिकेशन सारण जिला का है तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो कार्यालय है सारण छपरा का आवेदक फॉर्म वहीं पे आपको जाकर हाथों हाथ जमा करना है, या आप स्पीड पोस्ट के माध्यम से भी ऑफिस भेज सकते हैं। तो आप जिस अनुसार इस फॉर्म को जमा करना चाहते हैं आप जमा कर सकते हैं। आप देखिए फॉर्म में कुछ बेसिक जानकारी जैसे आपका फोटो, आपका नाम, पिताजी का नाम, आधार नंबर, लिंग, जन्म तिथि, ये कुछ बेसिक डिटेल है। आपका एड्रेस पूरा मांगा जाएगा, ये सब आपको बताना है। और साथ ही यहाँ पे आप नीचे जब देखेंगे तो आपको एक प्राप्ति रसीद मिलेगा। जब आप फॉर्म जाएंगे जिस ऑफिस में जमा करने तो इस प्राप्ति रसीद को आपको दे दिया जाएगा। ध्यान रखिएगा कि इस फॉर्म में जो भी लोग आवेदन करेंगे तो उनको जो भी डॉक्यूमेंट बताया गया वो सभी डॉक्यूमेंट को आप अटैच करिएगा। आप आकर एक बार ऑफिशियल नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ लीजिएगा अपने अनुसार, और जो जो डॉक्यूमेंट आपको बताया गया, जैसे अल्पसंख्यक है, मुस्लिम है, तो आपको जाति नहीं लगाना अपने धर्म के रिलेटेड, लेकिन अलग आते हैं जैसे सिख ईसाई आता है तो आपको वो भी लगाना होगा। अपना जो भी यहाँ पे डिटेल भर रहा है उसका प्रूफ आप इसमें अटैच करके आप ऑफिस में जाकर इसका जमा कर सकते हैं। जितने लोग इसमें आवेदन करेंगे तो लिखा हुआ है कि आवेदक का चयन राज्य सरकार द्वारा संगठित जिला स्तरीय चयन समिति द्वारा की जाएगी। इसके लिए एक सूची आएगी, जिस सूची में आपको अपना नाम देखना होगा। जिनका भी अगर सिलेक्शन होता है तो उनको इस प्रकार का लाभ मिलेगा, जिसका ब्याज दर है न्यूनतम 5% है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा।
तो दोस्तों ये एक कंप्लीट प्रोसेस था इस लोन का लेने का। video अगर आपको पसंद आ हो तो लाइक करिए, साथ ही चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए ताकि इस तरह का जो भी video हो आपको मिल सके। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।